नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, असिस्टेंट प्रोफेसर का जीके का थर्ड पेपर जो सबसे पहले आयोजित हुआ और काफ़ी समय पहले लेकर आना था इसका हल प्रश्न पत्र, लेकिन जैसे आपको पता है कि थोड़ी सी तबीयत नरम थी तो इसलिए मैं न तो सारे कमेंट्स रिप्लाई कर पा रहा हूँ और न ही कोई विस्तृत वीडियो लेके आ पा रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है कि इसमें थोड़ा सा समय भी लगता है, सारे प्रश्न होते हैं उनको सॉल्व करना, सौ तकरीबन प्रश्न हैं तो समय लगता है और ऐसे में थोड़ी सी तबीयत भी ठीक होनी ज़रूरी है। तो आज थोड़ा सा अच्छा महसूस कर रहा हूँ, हालांकि अभी तक आपने ऑलमोस्ट सभी प्रश्नों के आंसर्स वगैरह देख लिए होंगे। बहुत सारे साथीगण हैं जिनके वेबसाइट्स हैं, चैनल्स हैं, जिन्होंने बहुत पहले हल कर दिया, तो ठीक है, अच्छी बात है और देखना चाहो तो बिल्कुल ये भी वीडियो आपके लिए उपलब्ध है। तो दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न है, राजस्थान सरकार ने आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के पचास हज़ार लोगों को चार प्रतिशत के ब्याज की दर पर कितनी राशि का ऋण प्रदान करने के लिए सुंदर सिंह भंडारी स्वरोजगार योजना दो हज़ार इक्कीस की घोषणा की है? तो इसमें चार ऑप्शन है, उसमें से जो सही है दोस्तों वो है पचास हज़ार का। आपने अगर थोड़ा सा लेटेस्ट आप जुड़े रहे हो अगर करंट जीके से या करंट अफेयर से, तो राजस्थान की इस योजना के बारे में आपको डेफिनेटली पता होगा। और इसमें जो है पचास हज़ार जो है तक के स्वरोजगार के लिए पैसे की इसमें जो है बात लिखी गई है। तो चौथा ऑप्शन सही है, पचास हज़ार तक का जो है इसमें स्वरोजगार योजना के लिए एक तरीके से लोन मिल सकता है केवल चार प्रतिशत की ब्याज दर पर। अगर नॉर्मली बैंक्स वगैरह में जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा लगती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों दूसरा, इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना के अंतर्गत राजस्थान सरकार द्वारा दूसरी बार गर्भधारित महिला को कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो दोस्तों ये जो है छः हज़ार रुपये जो है प्रदान किए जाते हैं इसमें दूसरी बार गर्भधारण पे। तो इसमें विकल्प जो सही रहेगा वो है दोस्तों तीसरा विकल्प। हालांकि विकल्प अलग अलग होते हैं, अगर आप इस वीडियो के को देखकर जो है अपना पेपर और अपनी जो आंसर की खुद बना रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, विकल्प वगैरह थोड़े से दाएं बाएं होते हैं और प्रश्न भी जो है थोड़े से उल्टे पुल्टे होते हैं, तो ये थोड़ा आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। सीरियल जो है चेंज होता है ओरिजिनली अगर बताऊँ, और ऑप्शंस थोड़े चेंज होने के चांसेस कम है। हालांकि मैंने ज़्यादा पेपर नहीं देखे, एक ही अभ्यर्थी का पेपर है, तो आप थोड़ा सा वो देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र द्वारा जारी किए गए निर्भया कोष का पूरा उपयोग करने में देश में राजस्थान राज्य ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें जो है पहला स्थान प्राप्त किया। हालांकि दो हज़ार बीस तक जो है इसमें बहुत ही कम पैसे खर्च किए गए थे, लेकिन फिर केंद्र ने प्रेशर बनाया कि इसमें आप बच्चियों की हेल्प करो, तो उसके बाद जो है राजस्थान ने, मध्य प्रदेश ने और यूपी ने इसमें पैसे खर्च करने शुरू किए। तो अब जो है वो राजस्थान इसमें पहले स्थान पर आ गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान में डेयरी किसानों के लिए पहला पूरी तरह से स्वचालित डायरेक्ट पेमेंट प्लेटफॉर्म जो है वो कौन सा है? तो दोस्तों ये मद्रास आईआईटी ने इसको डेवलप किया है और इसका मुंह पे इसका नाम है, जो है किसानों के लिए ऑटोमेटिक ये प्लेटफॉर्म है पेमेंट के लिए। तो इसका दोस्तों नाम मुँह पे और मद्रास आईआईटी ने इसका जो है सृजन किया है, ये याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन देखिए जरा, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन से कथन सही है? तो एक से ज़्यादा सही हो सकते हैं। देखिए जरा, इस योजना का नवीन चरण 30 जनवरी 2021 से लागू हुआ। योजना से जुड़े सरकारी और निजी अस्पतालों में निःशुल्क इलाज किया जाएगा। सामान्य बीमारी के लिए पचास हज़ार रुपये और गंभीर बीमारी के लिए पाँच लाख रुपए की राशि देय होगी। तो ऑप्शन तो एक तरीके से देखें तो चारों सही है, बट इसमें थोड़ा सा जो है आरपीएससी ने दिमाग लगाया। देखिए क्या है कि इसमें जो दोस्तों चौथा ऑप्शन है कि गंभीर बीमारी के लिए प्रति परिवार प्रति वर्ष पाँच लाख, तो ऐसा नहीं है, ये वंस इन ए लाइफ टाइम है, अगर मैं गलत नहीं हूँ, जितना मैंने इस योजना के बारे में पढ़ रखा है। तो एक ही बार के लिए पाँच लाख है, हर साल पाँच लाख रुपए की राशि दे नहीं होगी। तो इसमें से ए बी और सही तीनों जो है वो सही हैं, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन सही रहेगा, बाकी सारे दोस्तों गलत रहने वाले हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा नागर समाज संगठन कोविड महामारी के दौरान प्रवासी श्रमिकों को सेवाएं, समर्थन और सुरक्षा प्रदान करने के लिए चर्चा में आया? तो देखिए जो है एनजीओ कौन सा है जो कि चर्चा में आया कोविड नाइन्टीन के दौरान, तो दोस्तों वो है आजीविका ब्यूरो नाम करके एक एनजीओ है जिसने काफ़ी लोगों की हेल्प की। और भी ब्यूरोज हैं बट उन सब का अलग अलग रोल है। इसमें आजीविका ब्यूरो ही मेरे हिसाब से सही है क्योंकि इसने काफ़ी हेल्प भी की थी, काफ़ी पेपर्स वगैरह में इसका नाम भी चला था। अगला क्वेश्चन दोस्तों सातवां, राजस्थान सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा स्माइल कार्यक्रम की पहल की गई। तो जो टीचर हैं, चाहे थर्ड ग्रेड हैं चाहे प्रबोधक हैं, और वो अगर नेट करके असिस्टेंट प्रोफेसर बनने गए हैं तो पहले झटके में ही उसको उनको जो है इसका उत्तर आ गया होगा। स्माइल कार्यक्रम दोस्तों आपको पता हो तो लॉकडाउन अवधि के दौरान विद्यार्थियों को घर से सीखने की सुविधा प्रदान कराने के लिए माननीय शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह जी डोटासरा ने प्रारंभ किया था। तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था टीचर्स के लिए, और टीचर्स नहीं थे कोई और जॉब में थे और इधर आ रहे हैं तो उनके लिए थोड़ा सा सोचने लायक था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान से साहित्य और शिक्षा हेतु वर्ष 2021 में पद्मश्री पुरस्कार किसे दिया गया है? शिक्षा और साहित्य हेतु पद्मश्री जो राजस्थान के व्यक्तित्व जिन्हें दिया गया वो है अर्जुन सिंह शेखावत, फोर्थ ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, डेजर्ट नाइट 2021 एक सैन्य अभ्यास का जो है ये सैन्य अभ्यास था और इसका केंद्र कहाँ था? तो सैन्य अभ्यास तो काफ़ी हुए अपने बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर में, लेकिन ये जो डेजर्ट नाइट है इसका संबंध है एयरफोर्स जोधपुर, जहां पर अपना राफेल भी तैनात है। तो इसमें और अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, भारत पाक सीमा के पास घोटारू गांव में एक अनूठा पार्क विकसित किया जा रहा है। ये गांव जो है वो राजस्थान के किस जिले में है? तो अपने पश्चिमी राजस्थान से जुड़े हुए लोगों को एग्जैक्ट पता होगा। तो ये है दोस्तों घोटारू जैसलमेर में आया हुआ है और यहाँ ये पार्क विकसित किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान सरकार की एक जिला एक उत्पाद योजना के अंतर्गत दुग्ध का संबंध जो है वो किस जिले से है? दोस्तों चार ऑप्शन है, अलवर, जयपुर, बीकानेर, धौलपुर। तो मैं आपको बता दूं अलवर का संबंध प्याज से है, जयपुर का टमाटर से, बीकानेर का मोठ से धौलपुर का जो है वो आलू से है, तो पाली जो है दोस्तों उसका संबंध दुग्ध से है। तो इसमें से कोई भी ऑप्शन मुझे सही नहीं लग रहा। हालांकि कई सारे लोग धौलपुर ज़रूर बता रहे हैं, बट ये जो रिपोर्ट आई थी तो मैंने पढ़ रखी थी, तो उसमें तो आलू दिया हुआ था। अब आरपीएससी के ऊपर है कि वो इसमें से कौन सा ऑप्शन राइट मानती है और कौन सा गलत मानती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, महाकवि कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो महाकवि कन्हैयालाल पुरस्कार जो है वो अरविंद कृष्ण सेकंड ऑप्शन को जो है प्रदान किया गया है 2020 वाला। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान के निम्नलिखित शहरों में से किसे हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत या यूं कहें विश्व धरोहर का दर्जा जो है मिला है? तो जयपुर को मिला है दोस्तों। आपने थोड़े दिन पहले अगर पेपर पढ़ा हो तो आपको इस प्रश्न का उत्तर पता होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में शहद उत्पादन के लिए किसान उत्पादन संगठनों एफपीओ यानी कि फार्मर प्रोड्यूसिंग जो है दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन का शुभारंभ किया है? तो वो कौन सा जिला है? तो इस दोस्तों क्वेश्चन का जो आपके उत्तर रहेगा वो ये है कि भरतपुर जिला। अब इसमें जो है और भी अपने राजस्थान का तो भरतपुर जिला इसमें चुना गया, लेकिन इसमें और भी जो है ज़िले चुने गए, जैसे पश्चिम बंगाल के कई एक ज़िला था, यूपी का मथुरा था और मध्य प्रदेश का मुरैना जो है ज़िला था और कई सारे राज्यों का, ऐसे करके टोटल पांच राज्यों के पांच ज़िले इसमें जो है चुने गए थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नंद किशोर आचार्य को 2019 का साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है किसके लिए मिला है? मतलब कौन सी उनकी रचना है जिसके लिए उन्हें ये पुरस्कार मिला है? तो वो रचना जो है दोस्तों नंद किशोर आचार्य की वो है छीलते हुए अपनों को, छीलते हुए अपने को जो है उस रचना का नाम है जिसके लिए उन्हें ये पुरस्कार मिला है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अभी हाल ही में पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर का निदेशक किसे बनाया गया है? तो पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर का जो निदेशक बनाया गया है वो है किरण सोनी गुप्ता को। अगला क्वेश्चन, 2020-21 सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के क्वार्टर फाइनल में राजस्थान ने किस राज्य को हराकर सेमीफाइनल प्रवेश किया? ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, मैंने करंट अफेयर वाले जो क्वेश्चन थे स्पोर्ट्स वाले उसमें आपको बताया था, तो बहुत इजी है, सीधा सा इसका आंसर है बिहार को हराकर हम लोग सेमीफाइनल पहुंचे और सेमीफाइनल में पहुंचा हुआ काम कुछ नहीं आया क्योंकि वहां पर हम तमिलनाडु से सात विकेटों से लगभग हार गए थे मैच, तो <laughs> आगे भी बढ़े लेकिन अंत में पीछे रह गए। अगला क्वेश्चन, राजस्थान सरकार ने ओलंपिक, एशियाई और राष्ट्रमंडल खेलों का नगद इनाम बढ़ाने का निर्णय किया है। अब ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वालों को कितनी राशि राजस्थान की ओर से दी जाएगी? तो वो है दोस्तों राशि चार करोड़ रुपए। अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण प्रस्तावित है? तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपको बताया था करंट अफेयर वाले वीडियोज़ अगर आपने देखे हैं तो मैंने आपको तीन तीन ही जो बताए थे विश्व के तीन सबसे बड़े। सबसे पहला गुजरात के मोटेरा में नरेंद्र मोदी स्टेडियम, जिसका नाम है अभी बदल के, तो वो सबसे बड़ा विश्व का। और सेकंड जो है वो मेलबर्न है ऑस्ट्रेलिया का, जो पहले सबसे बड़ा था बट गुजरात वाले के बाद सेकंड हो गया।
और अपने ऑल ओवर वर्ल्ड का तीसरा राजस्थान के जयपुर में बनने वाला है। चार सौ, साढ़े चार सौ करोड़ अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पैसे उसमें लगेंगे। और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा और विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होने वाला है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद द्वारा खेल प्रशिक्षकों को दिया जाने वाला अवार्ड कौन सा है? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, सेकंड ग्रेड में भी ये पहले आया हुआ है। तो राजस्थान क्रीड़ा परिषद द्वारा जो ये जो है अवार्ड दिया जाता है, गुरु वशिष्ठ अवार्ड, ये दोस्तों जो है दिया जाता है प्रशिक्षकों को। और दूसरा जो महाराणा प्रताप अवार्ड है ये खिलाड़ियों को दिया जाता है। हालांकि गुरु वशिष्ठ अवार्ड भी कई खिलाड़ियों को दिया जाता है, बट वो थोड़ा सा कोचिंग में जाते हैं तभी देते हैं, लेकिन ओरिजिनल खिलाड़ियों को जो भी खेल रहे हैं उनको महाराणा प्रताप अवार्ड दिया जाता है। और मेजर ध्यानचंद अवार्ड किसे दिया जाता है? तो अपने द्रोणाचार्य अवार्ड तो पूरा नेशनल लेवल पे है, मेजर ध्यानचंद अवार्ड उन्हें दिया जाता है जो अपने खेल से रिटायरमेंट लेकर खेल के लिए कुछ करते हैं। कोई वो कोचिंग तो खैर ठीक ठाक करते हैं, बट कुछ न कुछ खेल के क्षेत्र में ऐसा कुछ अच्छा करते हैं तो उनको मेजर ध्यानचंद अवार्ड भी दे दिया जाता है। और महाराणा प्रताप जो अवार्ड है वो पैरालंपिक से जो है बयालीस ऐसे खिलाड़ी जो वहाँ पे मेडल जीत के आए थे या कुछ अच्छा करके आए परफॉर्मेंस, तो उनको दिया गया था महाराणा प्रताप अवार्ड, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों ट्वेंटी फर्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से स्थल लघु पाषाण युगीन संस्कृति से संबंधित हैं? तो ये दोस्तों तीन हैं अपने, सोजत, धनेरी और तिलवाड़ा। गणेश्वर जो है वो अलग सभ्यता का है तो उसे इसमें नहीं गिनते। तो ये जो है चौथा ऑप्शन रहेगा, पहला, दूसरा और तीसरा सही है, इसमें संबंधित है किससे? लघु पाषाण युगीन संस्कृति से। अगला क्वेश्चन दोस्तों, करमसोत कुल जो है वो निम्न में से किस राजवंश से संबंधित है? तो करमसोत को जो है देसी भाषा में करमोत भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये जो है वो राठौड़ वंश से संबंधित है, यानी कि फोर्थ ऑप्शन इसमें सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों ट्वेंटी थर्ड, निम्नलिखित में से कौन आमेर के शासक मान सिंह प्रथम के संरक्षण में थे? बिहारी, नरोत्तम कवि, जगन्नाथ या फिर कुलपति मिश्र। तो दोस्तों जो आमेर के शासक के संरक्षण में थे वो थे जगन्नाथ नामक जो है दोस्तों व्यक्तित्व जो उनके संरक्षण में थे। और मान सिंह फर्स्ट की यहाँ बात हो रही तो जगन्नाथ इसमें ऑप्शन राइट होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अलाउद्दीन का सेना नायक जो रणथंभौर अभियान के दौरान मारा गया था वो कौन था? तो वो था नुसरत खान जो है इस अभियान के दौरान मारा गया था। पच्चीसवां क्वेश्चन दोस्तों, उन दो राजपूत नेताओं को पहचानिए जिन्होंने मालदेव के विरुद्ध शेरशाह से गठजोड़ किया, वो कौन से थे दोस्तों? तो वे दो शासक जो थे वो वीरमदेव और जो है राव जो है वीरमदेव और राव जैतसी थे, माफ़ कीजिएगा कल्याणमल नहीं, वीरमदेव और राव जैतसी थे। तो इन दोनों ने जो है वहाँ पर क्या किया था कि मालदेव के विरुद्ध जो षड्यंत्र था शेरशाह का, उसमें इन्होंने हिस्सा लिया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा वैष्णव संप्रदाय नहीं है? तो बहुत इजीली अगर आपने थोड़ा भी पढ़ा है, ये हो गया सूफी संतों वाला जो चैप्टर होता है, वो ऐसे चैप्टर्स आपने पढ़े हैं कभी भी किसी भी एग्जाम के लिए, तो वो आपके यहाँ बड़े काम आने वाले हैं। बहुत ईजी सा इसका आंसर है। सबसे अटपटा जो लग रहा है वो लाल दासी है। तो निम्बार्क, वल्लभ और निष्कलंक ये सारे सही हैं। तो जो संप्रदाय नहीं है वैष्णव संप्रदाय वो है लाल दासी। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। दादू पंथ में नागा उप संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो वो थे दोस्तों सुंदरदास जी। वो दादू पंथ के नागा उप संप्रदाय के प्रवर्तक थे, उन्होंने इसे जो है प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों ट्वेंटी एट, उस स्थान को चिन्हित कीजिए जो किसी भी प्रकार लोक देवता रामदेव जी से संबंधित नहीं है। अब रामदेव जी से संबंधित यहाँ पे चार स्थान है, चार नहीं तीन है, एक नहीं, देखिए कौन सा। तो सबसे पहली बात पोकरण तो आप जानते हो काफ़ी फेमस पोकरण रामदेवरा, फिर रुणेचा पोकरण ये पास पास में ही है, तो ये तो हो गए वो बिल्कुल फेमस। अब बनेड़ा और मसूरिया में से जो है मसूरिया जो है जहाँ पर अवतरित हुए थे, मतलब एक तरीके से जन्म आप कह सकते हो, तो यानी कि बनेड़ा जो है वो संबंधित नहीं है रामदेव जी से। तो काफ़ी इसमें <laughs> दिमाग लगा कि आरपीएससी ने जो है इस क्वेश्चन को बनाया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सीकर कृषक आंदोलन से संबंधित नहीं था? तो वो थे नैनूराम शर्मा, जो कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो हाड़ौती या यूँ कहें कोटा बूंदी जो है अपने उस आंदोलन जो है कृषक आंदोलन से संबंधित थे नैनूराम जी शर्मा। तो ये सीकर कृषक आंदोलन से संबंधित नहीं थे। बाकी रामनारायण चौधरी, हरि ब्रह्मचारी और मास्टर चंद्रभान ये संबंधित थे। अगला क्वेश्चन, उन राजनीतिक कार्यकर्ताओं को चिन्हित कीजिए जिन्होंने नागरिक स्वतंत्रताओं के लिए अपने प्राण भी न्यौछावर कर दिए थे। तो वो कौन से जो है नेता थे, देखिए ज़रा। वैसे तो <laughs> सभी ने किए, बट एक जिन्होंने नहीं किए वो कौन से थे? तो वो थे दोस्तों बाल मुकुंद बिस्सा, सागरमल गोपा और रमेश स्वामी। तो ज्वाला प्रसाद शर्मा को इसमें काउंट नहीं किया जाता, तो ये ऑप्शन सही है। वैसे तो हर कोई अपनी जान की बाजी लगाता था, बट जो शहीद नहीं हुए उसके बारे में जो है यहाँ पे क्वेश्चन है, तो ये ऑप्शन सही रहेगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। राजस्थान में कहाँ मेहराब खान ने अठारह सौ सत्तावन के विरोध विद्रोह का नेतृत्व किया? तो मेहराब खान ने जो नेतृत्व किया था दोस्तों वो जगह है कोटा, अपना हाड़ौती का ही एक क्षेत्र है, तो कोटा इसमें सही रहेगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। महिला नेता जिसे भरतपुर राज्य द्वारा भरतपुर प्रजामंडल के पंजीयन की मांग करने के कारण जेल में डाल दिया गया था। तो इसमें दोस्तों चार ऑप्शन है, विमला देवी, कमला देवी, सुशीला त्रिपाठी, कोकिला देवी। बट मुझे इसमें से एक भी सही नहीं लगा, क्योंकि जब भी हम बात करते हैं दोस्तों भरतपुर प्रजामंडल की तो वहाँ एक नाम निकल के आता है, वो है सरस्वती बोहरा का। तो अब देखिए आरपीएससी की ऑफिशियल आंसर की आएगी तो उसमें ये पता चलेगा कि आरपीएससी इसमें से कौन से विकल्प को सही मानती है, क्योंकि आखिर में सर्वे सर्वा जो है इस क्वेश्चन पेपर के लिए आरपीएससी ही है, तो उसका डिसीजन फाइनल होगा। बाकी इसमें से तो मुझे सही नहीं लग रहा, बाकी देखते हैं कि वो कौन सा इसमें आंसर जो है मानते हैं।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किस शैली में मध्यकालीन साहित्यिक रचना रसराज को चित्रण के विषय के रूप में प्रयुक्त किया गया है? तो वो है दोस्तों अपने मारवाड़, मारवाड़ के जो है चित्रण के विषय के रूप में रसराज को प्रयुक्त किया गया है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्थ, निम्नलिखित में से कौन सा तंत्र वाद्य नहीं? अब ये जो है कामायचा, रवाज, जंतर, अलगोजा, ये सारे वाद्य यंत्र हैं, बट इसमें से जो तंत्र वाद्य यंत्र नहीं है, तंत्र वाद्य यंत्र नहीं है वो है दोस्तों इसमें अलगोजा, कि वो जो मुंह से ऐसे बजाया जाता है जिसे देसी भाषा में पुंगी भी बोलते हैं, तो वो होती एक ऐसे नली होती है उसमें, इसमें दो नलियाँ होती है, तो बस यही थोड़ा सा फ़र्क है, तो <laughs> थोड़ा समझने की बात है। इसकी फ़ोटो वगैरह आप देखोगे ना तो आप स्वयं समझ जाओगे कि इसमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है। और अगला क्वेश्चन दोस्तों, लोक नृत्य में पुरिया को नृत्य का मुख्य पात्र माना जाता है, तो पुरिया को नृत्य का मुख्य पात्र माना जाता है, इसमें से कौन सा विकल्प रहेगा? तो वो है दोस्तों राई में जो है ये विकल्प सही है, थर्ड विकल्प, थर्ड ऑप्शन दोस्तों। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, राजस्थानी भाषा और संस्कृति में डिंगल क्या है? तो डिंगल और पिंगल आपने काफ़ी बार सुने होंगे। तो दोस्तों ये काव्य शैली है, तो ये कोई लिपि तो जैसे देवनागरी वगैरह होती है ऐसी लिपि तो नहीं है, ये काव्य शैली है, तो काफ़ी ये फेमस है। और इसके बारे में आपने काफ़ी सारे, अगर हिंदी से आप संबंधित तो सेकंड पेपर हिंदी का दिया है तो ये ऑप्शन तो पहले ही बिल्कुल देखते ही आपको आ गया होगा कि इसमें से कौन सा सही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। बोली है, फिर सामने जिला है, तो बागड़ी हनुमानगढ़ की है, जगरौती उदयपुर की है, धावड़ी करौली की है और गौड़वाड़ी पाली सिरोही की है। तो चारों ही ऑप्शन बिल्कुल सटासट सही है, एक दो तीन चार, A B C D ready rate. आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले जो है क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान की प्रारंभिक रचना रणमल छंद के रचनाकार कौन थे? श्रीधर व्यास, शिवदास, हरिभद्र सूरी या फिर बादर। तो दोस्तों इस रचना के जो रचनाकार थे रणमल छंद श्रीधर व्यास जो है रणमल छंद के रचनाकार जो थे वो श्रीधर व्यास जी थे। तो यानी कि पहला विकल्प इसमें सही रहेगा, श्रीधर व्यास। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीनतम मंदिर है? आभानेरी का हर्षद माता, नाथ द्वारा का श्रीनाथ जी, रणकपुर का पार्श्वनाथ या फिर उदयपुर का जगदीश मंदिर। तो एग्जैक्ट डेट तो मुझे याद नहीं है कि ये किस किस वर्ष में बनाया गया, लेकिन जहाँ तक मुझे नॉलेज है इसमें सबसे पुराना जो है वो आभानेरी का हर्षद माता का मंदिर है। तो पहला विकल्प सही होना चाहिए इसमें। और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, चालीसवां क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, भू आकृति प्रदेश और सामने दृश्य है। तो देखिए सबसे पहली बात यहाँ दिया गया कि मेवाड़ पर्वतीय क्षेत्र, तो दोस्तों मेवाड़ पर्वतीय क्षेत्र जो है वो विकल्प की ओर सीधा बढ़ जाते हैं। देखिए ज़रा कि मेवाड़ पर्वतीय क्षेत्र जो है दोस्तों वो जो जहाँ पर दृश्य जो दिखता है वो है दोस्तों गिरवा। कौन सा दृश्य है? गिरवा है दोस्तों।
फिर जो है हाड़ौती की बात करें तो हाड़ौती से संबंधित जो है मुकंदरा की पहाड़ियाँ, हाड़ौती अपने कोटा बूंदी। और फिर दोस्तों अगला जो ऑप्शन है वो है शेखावटी प्रदेश का। तो देखिए शेखावटी प्रदेश में अंतःप्रवाहित अफवाह कहा जाता है, वहाँ के बारे में अगर आप पढ़ोगे। और घग्गर के मैदान के लिए फिर एक ही विकल्प बच गया, वो है नाली। तो यहाँ नाली वाला जो एक क्वेश्चन है, ये वैसे नाली यूँ तो भेड़ की प्रजाति भी है, बट ये नाली वाला जो ओरिजिनल क्वेश्चन है वो सेकंड ग्रेड 2018 में भी आया हुआ है। तो अगर आपने वो पेपर सॉल्व किया हो या देखा हो या एग्जाम दिया हो तो आपको उसके बारे में नॉलेज रहेगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाज़ा कहाँ पर है? तो बुलंद दरवाज़ा दोस्तों है गागरोन के किले में, और ये गागरोन का किला किस जिले में है? वो झालावाड़ में है दोस्तों। तो याद रखिएगा, कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेकेंड, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, मतलब इसमें से एक गलत है। तो देखिए दोस्तों, रघुनाथगढ़ सीकर में जो है, रघुनाथगढ़ सीकर, ये कई लोग बता रहे हैं गलत है, बट ऐसा नहीं है। रघुनाथगढ़ ये जो चोटी है वो सीकर में ही है। जरगा जो है वो दोस्तों उदयपुर में है। कुंभलगढ़ राजसमंद से संबंधित है बिल्कुल। अब ये देखिए दोस्तों नाम दिया हुआ कामनाथ सिरोही, कामनाथ नहीं है, असली में कमलनाथ है, ऐसे करके उस चोटी का नाम है। और ये सिरोही में नहीं है, ये उदयपुर में है। तो ये सिरोही की ये चौथा विकल्प जो है वो गलत है, टोटल ही गलत है। सिरोही भी गलत दिया हुआ और कामनाथ भी गलत दिया हुआ, तो चौथा विकल्प जो इसमें गलत है। कमलनाथ नाम करके चोटी जो है वो उदयपुर में है। और अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? नदी है, सामने उद्गम स्थल है। तो सबसे पहले नदी और सामने उद्गम स्थल है दोस्तों, तो शुरू करते हैं फोर्टी थर्ड क्वेश्चन अपना। तो इसमें से एक जो है सुमेलित नहीं है, यानी कि एक नदी के सामने जो उद्गम स्थल है वो गलत दे रखा है। तो बाणगंगा जो है वो खमनौर की पहाड़ियाँ, ये वाला विकल्प मुझे गलत लग रहा है, क्योंकि बाणगंगा नदी जो है उसका उद्गम स्थल बैराठ, बैराड़ की पहाड़ियाँ ऐसे कुछ नाम करके है, वहाँ से है, न कि खमनौर की पहाड़ियों से। तो ये विकल्प मुझे गलत लग रहा है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो बहुत ईजी ये क्वेश्चन है। गड़ीसर जोधपुर में नहीं है, गड़ीसर जैसलमेर में है। बाकी सारे गलताजी जयपुर, तालाब शाही धौलपुर, बंद बरेठा भरतपुर सभी सही है। तो गड़ीसर जो है वो जैसलमेर में है, न कि जोधपुर में। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं ये दोस्तों, राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से जिले 50 सेंटीमीटर सम वर्षा रेखा के पश्चिम में अवस्थित हैं? तो देखिए कौन सा इसमें से विकल्प सही रहेगा। नीचे चार ऑप्शन भी दिए हुए हैं जिसमें हर एक ऑप्शन में दो से तीन विकल्प है। तो इसमें से दोस्तों देखिए कि कौन सा सही हो सकता है। तो दोस्तों चूरू हनुमानगढ़, चूरू और हनुमानगढ़ यानी कि ऑप्शन नंबर बी और सी, ये जो हैं वो 50 सेमी वर्षा वर्षा रेखा के पश्चिम में अवस्थित हैं। क्योंकि इससे फिर अगर आप इधर आओगे तो फिर अपने हनुमानगढ़ से थोड़ा नीचे तो बीकानेर, फिर बाड़मेर, जोधपुर वगैरह, जैसलमेर ये आ जाते हैं थोड़े लेफ्ट में। तो इसीलिए सम वर्षा रेखा 50 सेंटीमीटर वाली बनती है और 50 से भी कम होती है जैसलमेर और बाड़मेर में। तो मेरे हिसाब से यही विकल्प सही रहेंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 46।
निम्नलिखित जिला समूह में से किसमें सालार या साल के वन पाए जाते हैं? देखिए तो सालार या साल के जो वन हैं दोस्तों वो जो है पाए जाते हैं दोस्तों अलवर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर और सिरोही में। अलवर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, सिरोही में, तो इसमें पाए जाते हैं जिनका नाम बोसवाल या सेराता भी है भाषा में। तो देखिए ये थोड़ा सा अटपटा, हालांकि सीधा ये नहीं पूछा तो क्वेश्चन को फुल्ली टफ नहीं बना दिया गया है, ठीक ठाक रखा गया है। तो जिला समूह में जो है सालार साल के वन जो है सीधे शब्दों में कहे ना, तो यही है अलवर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर और सिरोही। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सतही जल द्वारा मृदा अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित है? तो सतही जल में जो सबसे प्रभावित है दोस्तों वो है चंबल प्रदेश। तो मृदा अपरदन तो आप समझते होंगे, जहाँ फिर पानी वगैरह भी ज़्यादा है तो मृदा अपरदन तो वहाँ होना निश्चित है। तो चंबल प्रदेश जो है वो इससे मृदा अपरदन वाले ऑप्शन से संबंधित है। काफ़ी बार ये क्वेश्चन आता भी है कंपटीशन एग्जाम में। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट्थ। राजस्थान का एकमात्र जिला जहां पाइराइट का भंडार है, तो पाइराइट का भंडार जहां तक मुझे थोड़ा सा याद है तो वो सीकर में है दोस्तों। हालांकि कई सारा डेगाना नागौर भी बताते हैं, बट मेरे हिसाब से सीकर इसमें सही रहेगा क्योंकि नागौर का कोई ऑप्शन नहीं है, तो सीकर ही इसमें सही रहेगा, सीकर राइट है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। राजस्थान में जेट्रोफा आधारित बायोडीजल जो पायलट प्लांट जो अवस्थित है, यानी कि जो बनाया गया है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों वो झामरकोटड़ा उदयपुर में है और कोलायत बीकानेर में, फिर आगे कोयलों वाली बातें सारी आ जाती हैं, तो ये झामरकोटड़ा वाला भी जो है इसमें ऑप्शन सही रहेगा, सेकंड ऑप्शन। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। पचास क्वेश्चन हो चुके हैं, आधा रास्ता क्लियर हो चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो इसमें अलग अलग नस्लें दी गई, जैसे मैंने इस वीडियो के थोड़े से पंद्रह बीस मिनट हुए थे I think, तब बताया था कि नाली जो है वो भेड़ की नस्ल है, बकरी की नहीं है, तो पहला ही ऑप्शन गलत है। ऊँट, नाचना, भेड़, खेरी, अब नाचना जगह भी है और नस्ल भी है, भैंस, मेहसाना, मुर्रा वगैरह ऐसे नाम रखे जाते हैं, तो ये बकरी वाला विकल्प जो है वो गलत है। नाली जो है एक भेड़ की नस्ल है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राजस्थान की जनगणना अनुसार 2011 की जनगणना अनुसार राजस्थान का जिला जिसमें ग्रामीण लिंगानुपात हज़ार से ज़्यादा है, मतलब हज़ार पुरुषों पे हज़ार से ज़्यादा औरतें हैं, तो वो दोस्तों पाली है, एकमात्र विकल्प है दोस्तों पाली। और पाली की जो वहाँ की ग्रामीण जनसंख्या उसमें एक हज़ार पुरुषों पे एक हज़ार तीन महिलाएँ हैं, जो कि एकमात्र जिला है अपने राजस्थान का। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। राजस्थान में 2001 से 11 में ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या का दशकीय परिवर्तन जो है प्रतिशत कितना है, यानी जो चेंज हुई जनसंख्या, जो आपको पता है शहर से गांव की, माफ़ कीजिएगा गांव से शहर की ओर पलायन हो जाते हैं, मोस्टली ऐसे होता है, तो उसके पीछे जो है कितने प्रतिशत का, यहाँ पर देखिए दशकीय परिवर्तन कितने प्रतिशत है ऐसे पूछा गया। काफ़ी टफ क्वेश्चन है मेरे नज़र में। तो वो है दोस्तों ग्रामीण उन्नीस प्रतिशत और नगरीय उनतीस प्रतिशत, क्योंकि लोग गाँवों को छोड़कर शहरों की तरफ ज़्यादा जाते हैं, तो ये ऑप्शन सही है उन्नीस और उनतीस वाला। अब सबको पता है कि ये नगरीय ज़्यादा होगा ग्रामीण कम होगा, तो ऑप्शन भी आरपीएससी ने ऐसे बनाए हैं कि नगरीय में ज़्यादा वाले ग्रामीण में कम वाले रखे हैं, बट सही जो है वो है उन्नीस और उनतीस वाला विकल्प।
अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, किस जिले में रोटू संरक्षित क्षेत्र स्थित है? तो रोटू अपने नागौर में है, या जहाँ पर जो है हिरणों के लिए ये क्षेत्र जो है आरक्षित या संरक्षित किया गया है। और इसमें एक और क्षेत्र का नाम भी आता है गोगेलाव, तो गोगेलाव और रोटू जो है वो नागौर जिले में अवस्थित हैं। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, चौवनवा क्वेश्चन, जवाहर सागर वन्य जीव अभ्यारण्य राजस्थान के कौन से जिले में अवस्थित है? जवाहर सागर वाइल्ड लाइफ कौन से जिले में दोस्तों बताइए? जवाहर सागर जो है वो चित्तौड़गढ़ में है, तो इसमें सेकंड ऑप्शन सही होगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, मक्का राजस्थान के मुख्यतः कौन से भाग में उत्पादित किया जाता है? तो मक्का जो है वो दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र जो है अपने उसमें दोस्तों उत्पादित किया जाता है, क्योंकि वहाँ की जो मिट्टी वगैरह है, जो जलवायु है वो इसके सपोर्ट में है, तो इसके लिए वो सही रहती है मक्के के लिए। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, छप्पनवा क्वेश्चन, भीखा भाई सागवाड़ा नहर राजस्थान में किस नदी पर बनाई गई? भीखवाड़ा भीखा भाई सागवाड़ा, मैं गलत पढ़ रहा हूँ, भीखा भाई सागवाड़ा नहर जो है वो किस नदी पर बनाई गई? देखिए तो वो दोस्तों माही नदी पर बनाई गई। माही नदी से एक क्वेश्चन संबंधित ये आता है कि माही नदी किन राज्यों से संबंधित है? तो मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात से संबंधित है। और राजस्थान में कहाँ बहती है माही नदी? बांसवाड़ा और डूंगरपुर जिलों में बहती है। तो ये आप याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है आगे कंपटीशन एग्जाम में। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? यानी कि उद्योग और उद्योगों की अवस्थिति एक इसमें गलत विकल्प है, तो वो है दोस्तों मूंगफली, माफ़ कीजिएगा सूती। देखिए वूलन मिल जो है मेरे हिसाब से वूलन मिल जो है वो चूरू में नहीं है, वो वूलन मिल जो है वो बीकानेर में है। और मूंगफली का उत्पादन भी जो है वो बीकानेर में ज़्यादा होता है। आगे क्वेश्चन में आएगा भी, क्योंकि मैंने जब ये पेपर अच्छे से देखा तो ये बीकानेर वाले दो बच्चे जो क्वेश्चन आए थे, एक तो वूलन मिल वाला जो कि चूरू में नहीं है, देखिए स्टेट वूलन मिल ये बीकानेर में है, और मूँगफली का उत्पादन भी अपने राजस्थान में बीकानेर में सबसे ज़्यादा होता है, तो वो भी क्वेश्चन आगे हम देख लेंगे दोस्तों। Next question fifty eight number, Rajasthan में निम्नलिखित में से कौन सा जिला मूंगफली उत्पादन में अग्रणी है? बिल्कुल लगातार ही क्वेश्चन आ गए, तो वो है दोस्तों बीकानेर। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में किस जिले में अकाल सूखा से प्रभावित गांवों की संख्या सबसे ज़्यादा थी, तो किस वर्ष में? वैसे तो यूँ छप्पन या अकाल वगैरह भी काफ़ी हैं, बट लेटेस्ट यहाँ दिया हुआ है, ज़्यादा पुराने में नहीं गए हैं लोग, तो बस लेटेस्ट में यही है दोस्तों 2009-10 वाला, जहाँ तक मुझे याद है। हालांकि इस साल भी अकाल वाली ही सिचुएशन है, बट ठीक है, अब लास्ट में थोड़ी बारिशें वगैरह हो गई हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, रंगाई और छपाई उद्योग, रंगाई और छपाई उद्योग के कारण निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला जल प्रदूषण से प्रभावित है? तो इसमें बाड़मेर नहीं दिया, नहीं तो फिर बालोतरा भी काफ़ी प्रभावित है, लेकिन अब इसमें जो विकल्प है उनमें से सही है दौसा, तो फोर्थ जो ऑप्शन है वो सही है, जो वो सबसे ज़्यादा प्रभावित है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें से एक गलत सुमेलित है, देखिए वो जो है दोस्तों मेरे हिसाब से अनुच्छेद 155, उसमें राज्यपाल को पद से हटाए जाने के बारे में नहीं बताते। अनुच्छेद 155 जो है वो राष्ट्रपति राज्यपाल को जो नियुक्त करते हैं, जो पूरी प्रक्रिया है साइन वगैरह की, वो सारी चीज़ें 155 में लिखी हुई है। तो इसमें से एक विकल्प जो गलत है, सही सुमेलित नहीं है, वो है अनुच्छेद 155 वाला फर्स्ट ऑप्शन।
अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, बासठवां क्वेश्चन, राजस्थान के निम्नलिखित राज्यपालों में से कौन हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष रह चुके हैं? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के जो अध्यक्ष रह चुके हैं दोस्तों वो हैं अपने, मुझे नाम उनका याद आ गया है, ओपी मेहरा नाम करके हैं। तो यही ओम प्रकाश मेहरा इनका पूरा नाम, अगर मैं गलत नहीं हूँ, मैंने पढ़ रखा है इनके बारे में। तो ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष रह चुके हैं, जो कि अभी मतलब जो है राज्यपाल जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं ना, उनमें से एक हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष रह चुके हैं। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा राजस्थान में राज प्रमुख संस्था जो है वो समाप्त कर दी गई थी? तो कौन सा है दोस्तों इसमें सातवां संवैधानिक संशोधन है उन्नीस सौ छप्पन वाला, जिसमें जो है राज प्रमुख व्यवस्था तो समाप्त की ही थी, इसके साथ साथ जो है कुछ भाषाओं वगैरह को भी जो है अनुसूचित वगैरह किया गया था, तो ये भी विकल्प इसमें आता है। आठवां जो दोस्तों संशोधन है वो एस सी एस टी प्रावधान वाला है। नौवां जो संशोधन है, अगर इसमें नौवां विकल्प तो नहीं है तो खैर नौवां संशोधन भी इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण है। पांचवा जो संशोधन है वो दोस्तों राष्ट्रपति के शासन के संबंधित है, मतलब इमरजेंसी की बात मैं नहीं कर रहा, बट उसकी शक्तियों के बारे में है। तो ये सारी चीज़ें इसमें संशोधनों में टॉप टेन जो संशोधन है वो हमेशा ही काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं, तो आप ज़रूर उनको ध्यान से पढ़िएगा जब भी आप कंपटीशन एग्जाम दें तो। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर्थ देखिए क्या इसमें है ऑप्शन। वर्ष 2020 में राजस्थान के राज्यपाल ने अध्यादेश कितने अध्यादेश प्रख्यापित यानी कि जारी किए हैं? तो इसमें दोस्तों सही विकल्प रहेगा आठ अध्यादेश जो है प्रख्यापित किए गए हैं, जारी किए गए हैं। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फिफ्थ, निम्नलिखित में से कौन तीन या अधिक बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो वैसे अपने अशोक गहलोत जो है वो भी अब तीसरी बार ही मुख्यमंत्री हैं, बट उनका विकल्प यहाँ नहीं है। तो इनके अलावा कौन कौन से हैं देखिए, तो इनके अलावा है दोस्तों भैरव सिंह शेखावत, मोहनलाल सुखाड़िया, हरदेव जोशी। तो मोहनलाल सुखाड़िया यूनिवर्सिटी उदयपुर में है, तो वही उदयपुर से संबंधित, और हरदेव जोशी, भैरव सिंह शेखावत अपने राजस्थान में, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो तीन बार इमरजेंसी लगी थी, आपातकाल लगा था, और उसमें से दो का संबंध जो है वो भैरव सिंह जी से है। एक बार इनके शासन में, एक बार इमरजेंसी के बाद ये वापस आए थे। तो हमेशा इमरजेंसी और भैरव सिंह जी का कुछ ना कुछ नाता रहा है। पढ़िएगा आप कभी जो है कोई सिलेबस में हो क्वेश्चन, तो बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है ये वाली भी, तो आप बहुत अच्छा भी लगेगा आपको पढ़ के। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, राजस्थान विधानसभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? कोई सा एक कथन भी हो सकता है, बहुत से भी हो सकते हैं। देखिए हालांकि ऑप्शन तो डबल ही दिए हुए हैं, यानी कि बहुत से कथन ही सही होंगे। देखिए ज़रा, तो दोस्तों उन्नीस सौ बावन में राजस्थान विधानसभा की कुल सदस्य संख्या एक सौ साठ थी, बिल्कुल सही है। राजस्थान विधानसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियम उन्नीस सौ छप्पन में बनाए गए, बिल्कुल मुझे ये भी सही लग रहा है। और राजस्थान विधानसभा के अठारह स्थायी समितियाँ हैं, चार वित्त संबंधी, ऐसा नहीं है मेरे हिसाब से ए और बी यानी कि सेकंड जो ऑप्शन है ये सही है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, राजस्थान के एकीकरण से पहले निम्नलिखित में से कौन राजस्थान की लोकतांत्रिक सरकारों के मुख्यमंत्री नहीं रहे? तो सभी के हैं नाम, लेकिन भोगीलाल पंड्या का नहीं है। और भोगीलाल पंड्या के बारे में एक जो है बहुत अच्छी बात भी कही जाती है, इन्हें वागड़ का गांधी भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा वागड़ का गांधी कौन है? भोगीलाल पंड्या है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। अड़सठवां क्वेश्चन, राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के द्वारा की जाती है, किसके द्वारा की जाती है? देखिए तो आपको पता ही है, भारत के मुख्य न्यायाधीश जो है और राज्यपाल, भारत के मुख्य न्यायाधीश और राज्य के राज्यपाल के साथ परामर्श करके राष्ट्रपति जो है राज्य के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। फिर अन्य की बात होती है तो फिर राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश के साथ चर्चा की जाती है और फिर मुख्य न्यायाधीश तो हैं ही हैं। तो ऐसे करके ये सारी कहानी रहती है। मुख्यमंत्री से कोई सिफारिश की इसमें ज़रूरत नहीं रहती है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किस तारीख को राजस्थान उच्च न्यायालय के नियम उन्नीस सौ बावन जो है प्रभावित हुए थे? तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन मेरे हिसाब से विकल्प सही होना चाहिए। तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ बावन चौथा विकल्प जो है वो सही है, इस तारीख से ही प्रभावित हुए थे नियम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सत्तरवां, पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा के प्रोटेम सामयिक अध्यक्ष कौन थे? तो मैं बता दूं कमलनाथ जो है थोड़े दिन पहले मुख्यमंत्री थे मध्य प्रदेश के, वो भी प्रोटेम स्पीकर रहे हैं लोकसभा के। अब प्रोटेम स्पीकर कौन होते हैं, स्पीकर कौन होते हैं? तो स्पीकर तो आपको अभी पता है, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, एग्जैक्ट आप जानते होंगे। अब देखिए जो प्रोटेम स्पीकर वो होते हैं जो उन चयनित एम एल ए या फिर जो एम पी हैं टोटल उस सदन या संसद या विधानसभा के जो सदस्य उनमें से सबसे जो सीनियर होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, उम्र में बड़े होते हैं, उम्र दराज होते हैं, उनको प्रोटेम स्पीकर या टेम्परेरी स्पीकर बनाया जाता है। तो अपने पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा के रहे गुलाब चंद कटारिया, वे सबसे बड़े हैं और उन्हीं के तत्वाधान में जो है नए परमानेंट अध्यक्ष का जो है निर्वाचन किया जाता है और ये सारी प्रक्रिया रहती है। जैसे अपने लोकसभा के जो हैं वो दोस्तों ओम बिरला हैं, कोटा से एमपी हैं, सांसद हैं, वो अपने लोकसभा के अध्यक्ष हैं। राज्यसभा के अध्यक्ष आपको पता है उपराष्ट्रपति होते हैं वेंकैया नायडू। और ऐसे करके दोस्तों ये कहानी रहती है अपने स्पीकर की और एक प्रोटेम स्पीकर की भूमिका की। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फर्स्ट, इकहत्तरवें क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। देखिए जरा, राजस्थान उच्च न्यायालय के जिन न्यायाधीशों को उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को शपथ दिलाई गई उनमें से कौन सम्मिलित नहीं है? तो काफ़ी टफ क्वेश्चन पूछ लिया इन्होंने और अब इसका तो काफ़ी मुझे भी समय लगा काफ़ी। तो इस प्रश्न का दोस्तों जो उत्तर रहेगा वो है जवान सिंह राणावत, जो कि कोटा, उनको जो है शपथ, जिन न्यायाधीशों को शपथ दिलाएगी उनमें ये शामिल नहीं है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राजस्थान लोक सेवा आयोग की निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व महिला सदस्य जो संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी की भी सदस्य रही है, मतलब आरपीएससी और यूपीएससी से संबंधित दो महिलाएं कौन सी हैं? तो दोस्तों वो है कांता कथूरिया और प्रकाशवती शर्मा, डॉक्टर प्रकाशवती शर्मा, ये दो है जो इससे संबंधित हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट और थर्ड यानी कि तीसरा विकल्प इसमें से सही रहेगा।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तिहत्तरवां, राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग के संबंध में कौन सा कथन या कौन से कथन सही हैं? तो काफ़ी सारे कथन हैं, इनको आप अच्छे से पढ़ोगे तो आप समझ पाओगे कि इसमें क्या कहना चाह रहा है। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग एकल सदस्यीय आयोग है जिसकी अध्यक्षता राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा की जाती है और राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का एक सचिव है जो राज्य का मुख्य निर्वाचन अधिकारी भी होता है। जैसे कलेक्टर जो होते हैं वो जिले के मुख्य निर्वाचन अधिकारी होते हैं जब भी चुनाव होते हैं, तो ठीक वैसे ही इसमें बी और सी यानी कि फोर्थ ऑप्शन तिहत्तरवें में सही रहेगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, ऑप्शन चौहत्तरवां क्वेश्चन जो है देखिए, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान के मुख्य सचिव रहे हैं? इनमें से कौन से रहे हैं? तो दोस्तों इनमें से तीन हैं, वी नारायणन, किशनपुरी और सांवलदाल उज्जैन, यानी कि मगराज कल्ला को छोड़ के बाकी सारे फोर्थ विकल्प इसमें सही रहेगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फिफ्थ, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नगर पालिका निर्वाचन में कोई प्रत्याशी एक से अधिक वोट से चुनाव नहीं लड़ सकता, ये गलत है, लड़ सकता, बिल्कुल लड़ते देखे मैंने। और नगर पालिका निर्वाचन में कोई प्रत्याशी एक वार्ड से अधिकतम चार नाम निर्देशन पत्र दाखिल कर सकता है, तो ऐसा तो कुछ नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो दोनों ही मुझे तो इसमें जो है जो है गलत लग रहे हैं, बट ऐसा नहीं है दोस्तों। चार नाम निर्देशन पत्र भी दाखिल किए जा सकते हैं। थोड़े से रूल्स वगैरह मैंने पढ़े तब ये स्पष्ट हुआ, पहले वाला तो मुझे पता था बट सेकंड का थोड़ा सा मुझे भी देखना पड़ा। तो ये है दोस्तों केवल जो है सेकंड सही, यानी कि पहला गलत है। तो एक से ज़्यादा तो लड़ते ही हैं, एम पी एम एल वगैरह सब में होता है, तो इसमें कुछ अलग नहीं है। सेवेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, देखिए कौन सा है, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की किस धारा के अंतर्गत राजस्थान के लोक अधिकारी पर राजस्थान राज्य सूचना आयोग का आदेश जो है वो बाध्यकारी होता है। तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अनुसार अगर हम बात करें तो वो है दोस्तों उन्नीस सात कोष्टक में, यानी कि इस नियम के अंतर्गत राज्य सूचना आयोग का आदेश जो है वो बाध्यकारी होता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री कार्यालय में फरवरी 2021 को यथा विद्यमान निम्नलिखित में से कौन आर्थिक सलाहकार हैं? तो इनमें से कौन से हैं जो अपने इकोनॉमिक असिस्टेंट हैं, सलाहकार हैं? तो वो हैं दोस्तों अपने अरविंद मायाराम, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो यही विकल्प इसमें सही रहने वाला, अरविंद मायाराम फोर्थ ऑप्शन। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, अठहत्तरवां क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए सारे ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं अपने सामने। तो जन सूचना पोर्टल से सूचना पाने के लिए S S O I D ज़रूरी है, तो ऐसा तो नहीं है। S S O I D आपके फॉर्म भरने या फिर और सूचना के लिए होती है, बट जन जन सूचना वाले पोर्टल में मेरे हिसाब से ज़रूरी नहीं है। S S O I D खुद में ही एक ऑप्शन रहता है, उससे अगर लो तो शायद ज़रूरी है, बाकी जन सूचना के लिए नहीं है। बाकी सेकंड ऑप्शन जन सूचना पोर्टल के माध्यम से ई मित्र की सूचना पाने कोई शुल्क नहीं, शायद पचास या सौ रुपये शुल्क है, अब पता नहीं वो रूल में क्या है, बट ऐसे लेते हैं वो पैसे थोड़े से। तो मेरे हिसाब से तो ये दोनों न तो एक सही है और न सेकंड सही है, ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों।
हाँ यही है, बाकी आप देखिएगा आरपीएससी का आंसर की भी आ जाएगी तो उसमें भी ये क्लियर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या राजस्थान संपर्क में सुशासन के आयाम के रूप में गलत चिन्हित है? तो ठोस सेवा प्रदान प्रणाली, ये थोड़ा सा गलत है। बाकी पारदर्शिता, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, शिकायत का निवारण होना चाहिए और विश्वास तो सरकार में ज़रूरी है ही, तो ये सारे सही। ठोस सेवा वाला मुझे ऑप्शन गलत लग रहा है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राजस्थान मानवाधिकार आयोग के कार्य क्षेत्र में सभी प्रकार के वे मानव अधिकार आते हैं जो शामिल है। देखिए कौन सा इसमें से विकल्प सही होगा। तो देखिए दोस्तों, नागरिक और राजनीतिक अधिकार भी आते हैं, आर्थिक अधिकार भी हैं और सामाजिक सांस्कृतिक अधिकार है। क्वेश्चन देखा तभी मैं समझ गया था इसमें सारे ऑप्शन सही है, तो सभी यानी कि ए, बी और सी सही है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। भू उपयोग सांख्यिकी 2017-18 के अनुसार राजस्थान में वानिकी क्षेत्र जो है वो कितना है, मतलब वन जो है वो कितने हैं? तो 9% दोस्तों इसका विकल्प रहता है। अब इसमें 9% नहीं दिया गया तो फिर एग्जैक्ट आपको याद होना चाहिए। तो एग्जैक्ट विकल्प जो है वो दोस्तों आठ दशमलव शून्य चार प्रतिशत। तो यूँ वैसे इसको राउंड फिगर 9 भी कहते हैं, अपने इंडिया में भी ऐसे राउंड फिगर ही मानते हैं, बट थोड़ा सा इसका जो बहुत ही मतलब कठिन बनाने के लिए क्या किया कि इसको एग्जैक्ट पूछ लिया, तो आठ दशमलव शून्य चार प्रतिशत है। अगर और कोई विकल्प नहीं होता तो फिर आठ पॉइंट पैंतीस भी सही हो सकते थे, बट आठ पॉइंट शून्य चार जो है जो है जीरो चार यही सही है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। जनगणना 2011 के अनुसार भारत और राजस्थान में कुल श्रमिकों में सीमांत श्रमिकों का प्रतिशत जो है वो कितना है? तो सीमांत श्रमिकों का ये क्वेश्चन काफ़ी टफ है, तो 24.8 और 29.5 ये विकल्प सही होना चाहिए, तो बिल्कुल इतना ये इसका प्रतिशत होना चाहिए। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय सकल घरेलू उत्पाद में राजस्थान के सकल राज्य घरेलू उत्पाद, ये जीडीपी और जीएसडीपी है, का अनुपात प्रचलित कीमतों पर 2018 में कितना था? तो ये क्वेश्चन जो है दोस्तों, इसमें से कुछ तीन पॉइंट ये जो दिए हुए हैं ना, तीन पॉइंट इक्कीस, तीन पॉइंट अट्ठावन, ये दोनों में से दोनों विकल्प तो सही नहीं, बट एक विकल्प है। अब ये मुझे एग्जैक्ट तो पता नहीं है कि इसमें से कौन सा सही है, बट मुझे दोनों में से कोई एक अब लग रहा है। तीन पॉइंट अट्ठावन भी हो सकता है, तीन पॉइंट इक्कीस भी हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर तो नहीं है मेरे पास। अभी दोस्तों क्या होगा कि इसकी आप आंसर की देखेंगे ना, आरपीएससी की जब इसकी आएगी असिस्टेंट प्रोफेसर की थर्ड पेपर की, तब आप उसमें देखिएगा वो इसका कौन सा सही बता रहे हैं, क्योंकि इसमें मुझे भी थोड़ा संशय है, काफ़ी मैंने इसमें रिसर्च भी करी कि सही विकल्प मिल जाए, बट मुझे मिला नहीं इसका। तीन पॉइंट इक्कीस या तीन पॉइंट अट्ठावन, इसमें थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूजन है, तो आप ज़रूर इसको देख लीजिएगा। इसको एक <laughs> बोनस अंक की तरह आप मान लीजिए फिलहाल, अगर आप टोटल कर रहे हैं अपने स्कोर का। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राजस्थान राज्य में कृषि गणना 2015-16 के अनुसार कुल महिला प्रचालित भूमि जोतों की संख्या कितनी है? तो यह दोस्तों सात दशमलव सात पाँच लाख, सेकंड ऑप्शन इसमें सही रहेगा। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। पचासीवा, आर्थिक समीक्षा 2019-20 के अनुसार स्थिर कीमतों पर राजस्थान के सकल घरेलू उत्पाद में 2019-20 में कृषि और संबंध क्षेत्र की वृद्धि दर क्या थी? तो कृषि वाला पूछते हैं या उद्योग वाला पूछ लेते हैं या फिर जो अपने विनिर्माण उद्योग है उसका पूछ लेते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। 7.2 इसमें सही होना चाहिए, हालांकि 7.5, 7.05 ऐसा कुछ है, बट और कोई विकल्प नहीं है तो ये करीबी विकल्प यही बनता है, तो शायद यही सही होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना राजस्थान में जो है थोड़ा सा आगे बढ़ गए, राजस्थान में 2018-19 में लागू की गई मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना। तो ये दोस्तों कोटा, भीलवाड़ा, उदयपुर सारे अपने उधर वाले, उदयपुर भीलवाड़ा पास में, कोटा थोड़ा सा उधर और जो है आगे साइड है, तो ये <laughs> सभी पड़ोसी ज़िलों में जो है लागू की गई है। पानी की भी उधर काफ़ी सुविधा मारवाड़ में लागू करेंगे तो फिर मतलब कुछ नहीं है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, एट्टी सेवन्थ, राजस्थान में मध्यम सिंचाई परियोजनाओं के संदर्भ में कौन सा कथन जो है वो सही है? तो तकली, कोटा और गरबाड़ा, गरडाड़ा बूंदी जिले में है, तो ये कथन जो है सही है मध्यम सिंचाई परियोजना वाले में। काफ़ी टफ क्वेश्चन रहा ये भी, तो काफ़ी सारे अपने जो लेक्चरर्स हैं उनसे पूछना पड़ा मुझे भी, तब इसका आंसर मिला। मुझे पर्सनली इसका आंसर नहीं आता था कि ये काफ़ी मेरे हिसाब से तो काफ़ी टफ मतलब क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, अट्ठासीवां क्वेश्चन एटी एट्थ देखिए कि रिको ने अलवर ज़िले के किन औद्योगिक क्षेत्र में जापानी जोन स्थापित जो है नहीं किए हैं। तो देखिए बाकी सारे क्षेत्र तो आप एग्जैक्ट जानते ही हैं, लेकिन इसमें जो थाना गाजी वाला जो विकल्प है इसमें नहीं है। गहलोत, नीमराणा और जो औद्योगिक क्षेत्र वो तो आप समझते हैं। देखिए पहला, दूसरा, तीसरा ऑप्शन ऑलमोस्ट सिमिलर है, तो अलग यही है थाना गाजी औद्योगिक क्षेत्र, इसमें ऐसा कुछ भी स्थापित उन्होंने नहीं किया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। देखिए एट्टी नाइन्थ क्वेश्चन है निर्यात के बारे में। राजस्थान राज्य का वित्त वर्ष 2018-19 में कुल निर्यात जो है वो कितना है दोस्तों? तो राउंड फिगर में तो इसको जो है पचास हज़ार करोड़ कहा जाता है, बट ये एग्जैक्ट पैंतालीस हज़ार चार सौ पंद्रह करोड़ है। रिफाइनरी की जो कीमत है वो भी ऑलमोस्ट इतनी ही है, ये होते हैं साढ़े चार खरब रुपये। तो साढ़े चार खरब जो है रुपये जो है वही रिफाइनरी की कीमत है और वही अपना निर्यात है राजस्थान का। और पंद्रह सोलह की बात करें तो उसमें छत्तीस हज़ार करोड़ समथिंग ऐसे कुछ निर्यात का आंकड़ा था। और अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। राजस्थान में भेड़ प्रजनन सुधार कार्यक्रम के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? काफ़ी रिसर्च इसके बारे में की, बट मुझे इसका विकल्प कोई मिला नहीं, और पर्सनली मुझे जो लगता है वो क्रॉस प्रजनन वाला सही होना चाहिए। बाकी देखिएगा आरपीएससी के आंसर की क्या कहती है, उसके अकॉर्डिंग आप मान लीजिएगा। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान राज्य स्तर अभियान संवाद प्रोग्राम निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये दोस्तों अस्पतालों के प्रमुख जो है उनसे संबंधित है कि वो कोविड वाले मैटर में कहीं आ जा नहीं सकते थे और मेन उनकी ही सबसे बड़ी भूमिका थी, चाहे टीकाकरण का हो, चाहे अपने ये दवाई वाला हो, रेमडेसिविर वाला हो, तो ये सारा संवाद कार्यक्रम जो है इनसे संबंधित। हालांकि और भी कई तरह के संवाद कार्यक्रम है, बट जो हिसाब से पूछा है ना तो जिस समय, तो उस हिसाब से ये अपने मेडिकल वाले मतलब डॉक्टर वगैरह जो है इनसे संबंधित होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री एकल नारी सम्मान योजना जो है सम्मान पेंशन योजना किससे संबंधित है? बहुत इजी सा इसका आंसर है, कहीं देखने की ज़रूरत नहीं। तो विधवा, तलाकशुदा और परित्यक्ता जो महिलाएं हैं उनके लिए ये योजना निकाली है सीएम साहब ने। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। एक फरवरी 2019 को राजस्थान में चालू की गई मुख्यमंत्री युवा संबल योजना। अब दोस्तों एक तो होती विद्या संबल योजना, जिसमें जो आपको पता है असिस्टेंट प्रोफेसर गेस्ट फैकल्टी के तौर पर लगाए जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पे, एक साल के बेस पे। अब ये जो युवा संबल योजना है मैंने आपको बताया था, इसके बारे में वीडियो भी जारी किया था मैंने, जिसमें था बेरोजगारी भत्ते में जो दोस्तों कौशल प्रशिक्षण दिया जाता है और जो अलग-अलग सरकारी कार्यालय उसमें दो से चार घंटे उनका काम देकर उनको अनुभव प्रदान किया जाता है, ताकि आने वाले समय में जब वो जॉब लें तो पहले से वो एक ट्रेंड जो है रिक्रूट हो जाए, वो एक ट्रेंड रिक्रूट की तरह वो हों। तो इसीलिए इसको मुख्यमंत्री युवा संबल योजना नाम दिया गया। तो ये बेरोजगारी भत्ते से जुड़ी हुई योजना। अब ये जो स्वरोजगार जो है ना, देखिए लोन स्कीम वाला, ये लोन स्कीम वाले को जो है स्वरोजगार योजना बोलते हैं, तो न कि इसको जो है मुख्यमंत्री युवा संबल बोलते हैं, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। देखिए दिल्ली मुंबई औद्योगिक कॉरिडोर के अंतर्गत राजस्थान का कौन सा निवेश क्षेत्र औद्योगिक जो है वो स्थित है? देखिए तो वो है दोस्तों अपने खुशखेड़ा, भिवाड़ी और नीमराना का जो औद्योगिक क्षेत्र है वो इसमें स्थित है। ये औद्योगिक कॉरिडोर दिल्ली मुंबई वाला काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। समग्र शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही नहीं है? आगे बढ़ते हैं, थोड़े से इसमें विकल्प कम बता रहे हैं। देखिए इसमें चार ऑप्शन है। समग्र शिक्षा के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो भारत का जो है दोस्तों, इसका भारत का ये फ्लैगशिप प्रोग्राम है जहाँ तक मुझे पता है समग्र शिक्षा वाला, और इसमें जो एन ई पी अपनी न्यू जो एजुकेशन पॉलिसी है दो हज़ार इक्कीस वाली, उसके अंतर्गत इसको जो है बनाया गया है, इसको एक तरीके से क्रिएट किया गया है। तो इसका राजस्थान का फ्लैगशिप कार्यक्रम है, ये विकल्प इसमें जो है वो गलत है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। राज खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत राजस्थान के किस जिले में जनजाति के प्रत्येक परिवार को 35 किलोग्राम गेहूं निःशुल्क नहीं दिया जाता? तो वो है दोस्तों मीणा, भीलवाड़ा की जो मीणा जनजाति उनको नहीं दिया जाता। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री राजश्री योजना किससे संबंधित है? तो वो है दोस्तों अपने जो राजश्री योजना दोस्तों वो बालिकाओं के सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करने से संबंधित है, क्योंकि बाकी सब कोचिंग वाली ये सब निर्यात और स्त्री साक्षरता ये सब अलग-अलग योजना है, बट राजश्री वाला जो संबंध है वो ये लेटेस्ट चलता रहता है अखबारों में, तो ये इसी से है दोस्तों सकारात्मक दृष्टिकोण वाले से, मतलब कि जो शुभ लक्ष्मी योजना है उसकी जगह इसको शुरू किया गया है राजश्री योजना। तो शुभ लक्ष्मी के बारे में पढ़ा है तो वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है राजश्री का। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। पिछवाइया हस्तशिल्प कला जो है वो निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? पिछवाइया नाथ द्वारा की बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, राजसमंद। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नाइन्टी नाइन्थ देखिए टसर कृत्रिम रेशम का विकास राजस्थान में किस जगह किया जा रहा है? तो कृत्रिम रेशम रेशम की जब बात आए टसर की तो वो है दोस्तों कोटा, उदयपुर, बांसवाड़ा, तो उसमें ही किया जा रहा है। हालांकि कोटा काफ़ी जगह दे रखा है, बट कोटा, उदयपुर, बांसवाड़ा ये याद रखिएगा आप। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं और ये फाइनल क्वेश्चन है। देखिए आर्थिक और सांख्यिकी निदेशालय द्वारा जारी Rajasthan S D G status report 2020 के अनुसार किस जिले को प्रथम रैंक प्राप्त हुई है? तो ये हुई है दोस्तों झुंझुनू को, उनहत्तर दशमलव छियासठ उसका स्कोर था, और फिर जयपुर और दौसा टॉप थ्री में आते हैं। तो दोस्तों ये था सॉल्व क्वेश्चन पेपर अपने general paper third study general studies of Rajasthan का। और जल्द ही दोस्तों कट ऑफ भी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा, मेन मेन क्वेश्चन हो जाएँ, अपने क्वेश्चन पेपर्स हो जाएँ, हिंदी का हो चुका है, इतिहास, भूगोल और राजनीति टॉप फोर ये हो जाएँ, फिर ज़रूर मैं जो कट ऑफ कितनी हो सकती है, इंटरव्यू के लिए कितने नंबर वालों को बुला सकते हैं, उसके ऊपर वीडियो लाएंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, और जो एग्ज़ाम शेष हैं अभी उन सब के लिए आपको अग्रिम शुभकामनाएं। धन्यवाद, नमस्कार।